हेलो दोस्तों नमस्कार आपका स्वागत करती हूं डिन पे इंडिया में इस वक्त की दस बड़ी खबरों से में आपको रूबरों कराएंगे तो यह शुरुआत करते हैं खबरों का सलसिला एक नात्र शिंदे ने महराश्ट के 20 मुख्य मंतरी के तौर पर शपतली है उनके साथ देविंद्र फंडविश ने उप्र मुख्य मंतरी परद की शपतली प्रदान मंतर नरेंद्र मोधी ने दोनों को बढ़ाई दिया है शपत के एक घंटे बाद शिंदे और फंडविंश ने कैबिनिट मीटिंग की महराश्ट में पिछले दो हफते से सियासी घंवासान खत्मों होने की कलार पर है वहीं महराश्ट के मुख्य मंतरी उद्दव ठाकरे ने स्थिफा दे दिया है इस बीच एक्ट्रेस कंगना रनोट ने उद्दव ठाकरे पर तंजिकसा है कंगना ने सोशल मीडिया पर लिखा है जब पाप बढ़ जाता है तो सर्वडाश होता है और उसके बाद श्री जन होता है और फिर जीवन में कमल खिलता है संसत का मानसुन 17.18 जुलाई से शुरू होगा जो 12 अगस तक चलेगा इस दोरान में पक्ष अगनीपती योजना महेंगाई जैसे मुद्दो पर सरकार को घेंडी की तयारी कर रहे है बतादे कि 18 जुलाई को राश्टपती चुनाओ के लिए वोटिंग भी होनी है जिसके न जुसमें उन्होंने केंदर सरकार पर जमकल सवाल उठाये हैं मानने कहा है कि अगर यह स्किम इतनी अच्छी है तो फिर पहले बीज़ेपी वाले अपने बेटे को अगनी वीर बनाए उद्वाइपुर में कनहया लाल साहू के हत्यारों को उद्वाइपुर जिला अदालत ने 24 दिन की जुडिशल कस्टडी में भेज दिया है अब नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजनसी यानी निया इन हत्यारों को जैपुर निया कोट में पेश करने के लिए ट्रांजिट रिमांड मांग सकती है एना ये इनारोपियों को दिल्ली नहीं ले जाएगी राजस्तान की जैपुर में नौ जुलाई की उत्री चेत्रिये परिशत की बैठक से पहले ही माचल के मुख्य सचीव राम सुभंग सिंग आज आहम बैठक ली इसमें उन सम्मुद्दों को लेक पर चर्चा की गई है जिनने केंद्रेग्रे मंत्रयमिश्चा की मौजूद्गी में उत्तर छित्री परिशत की बैठक में उठाया जाना है वहीं हिमाचल अब लद्दाख और हड्याना से सीमा मेवाद का मुद्दा उठाएगा रिलाइंस इंडस्ट्री तेजी से अपने पोर्टफॉलियो का विस्तार कर रही है पोर्टफॉलियो के विस्तार की इसी राणीती के तहत अब रिलाइंस इंडस्ट्री ने रिटेल फूड बिजनस में कदम रखा है रिलाइंस समू की कंपनी रिलाइंस ब्राइंड लिमिटे ने इस सिलसिले में ग्लोबल फ्रेश फूड एंड और्गेनिक कॉफी चेन प्रेट ए मेंजर यानी प्रेट ए मेंजर के साथ हाथ मलाया है इंग्लैन के खिलाव T20 मैचों की सीरिस के पहले मुकाबले में विराट कोली जस्परीत बुबरा और रिशब पंद नहीं खेलेंगे ये सभी खिलाड़ी एक जुलाई से बर्मिंगम में शुरू हो रहे हैं तेस्ट मैच में खेल रहे हैं ये मुकाबला पाथ जुलाई को समाप्त होगा और पहला T20 मैच साथ जुलाई को होना है रूस और योकरेन की जंग को चार महीने से जादा हो चुक है इस दोरान पहली बार ऐसा हो है जब रूस ने योकरेन की किसी जगा को अपनी मर्जी से छोड़ा हो हाला कि दुसरी तरफ यूक्रेन दावा कर रहा है कि उसकी सेना ने रूस सेना को इस आइसलेंड से भगाने पर मजबूर कर दिया है इसलायरी संसत भंग कर दी गई है एक स्पेशल बिल पास करने के नए चुनाओ का रास्ता साफ कर दिया गया है तमाम पार्टिया नए चुनाओ कराने का समर्थन कर चुकी अब एक नमंबर को नए चुनाओ होंगे 2019 से 2022 के बीच ये पाचवा इलेक्शन होगा खबरों के और जानकारी के लिए देखते रहे हैं डिन पे इंडिया तब तक के लिए नमस्कार